Hello viewers, welcome to my channel Nisha education. आज हम समझेंगे natsiwaad का मीनिंग कि natsiwaad आखिर कहते किसे हैं। इसे naziwad भी कहते हैं। naziwad कहें या natsiwaad एक ही मतलब है। तो दूसरे विश्व युद्ध के साय में जर्मनी ने जन, जनसंहार शुरू कर दिया, मतलब लोगों को मारना शुरू कर दिया, ठीक है, जिसके तहत यूरोप में रहने वाले कुछ खास नस्ल के लोगों को सामूहिक रूप से मारा जाने लगा। इस युद्ध में मारे गए लोगों में 60 लाख यहूदी, 60 लाख बहुत बड़ी संख्या होती है, 2 लाख जिप्सी और 10 लाख पोलैंड के नागरिक थे। साथ ही मानसिक व शारीरिक रूप से अपंग लोग, जो कि 70,000 लोग थे, जैसे कि जो पैदाइशी अपंग होते हैं, जिनके हाथ पैर नहीं होते या कोई भी कमी होती है, उन लोगों को भी मार दिया गया। इनके अलावा ना जाने कितनी ही राजनीतिक विरोधियों को भी मौत की नींद सुला दिया गया, जो उनका विरोध कर रहे थे। किसका? Hitlor का और Hitlor के मानने वालों का। इतनी बड़ी तादाद में लोगों को मारने के लिए ऑशविट्स कत्ल खाने बनाए गए, जहां जहरीली गैस से हजारों लोगों को एक साथ ही मौत के घाट उतार दिया जाता था। न्यूरेमबर्ग अदालत ने केवल 11 मुख्य नात्सियों को ही मौत की सज़ा दी। बाकी आरोपियों में से बहुत से उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई। natsiwaad थे कौन? नात्सीवादी वो लोग थे जो Hitlor की विचारधारा से सहमत थे। जैसे कि आप मानिए, मान लीजिए, जैसे कि मोदी, मोदी जी हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री, और मान लीजिए उनकी विचारधारा से जो लोग सहमत हैं उनको हम मोदीवादी विचारधारा कह सकते हैं। या फिर जो लोग अंबेडकर की विचारधारा से प्रभावित हैं और उनकी सोच मानते हैं, वो जो सोचते थे, वो जो कहते थे, उस पर विचार विमर्श करते हैं और मानते भी हैं, तो हम उनको अंबेडकरवादी कह सकते हैं। इसी तरीके से जो लोग Hitlor के विचारों को मानते थे उनको natsiwaad और नाजीवादी कहा जाता था। Hitlor ज़बरदस्त वक्ता था, मतलब वो अपनी बातों को इस तरीके से लोगों से कहता था, उसका जोश और उसके शब्द लोगों को हिलाकर रख देते थे। वह अपने भाषणों में एक शक्तिशाली राष्ट्र की स्थापना, वर्साय संधि में हुई नाइंसाफ़ी के प्रतिशोध और जर्मनी समाज की खोई हुई प्रतिष्ठा वापस दिलाने का आश्वासन देता था। उसका वादा था, था वादा था कि वह बेरोजगारों को रोजगार देगा और जर्मनी को बहुत अच्छा बना देगा, सारे लोगों की सब परेशानियां, दुख दर्द सब दूर कर देगा। मतलब उसकी बातें ऐसी थी कि लोगों को खूब पसंद आती थी। Hitlor ने राजनीति की एक नई शैली रची थी। वह लोगों को गोलाबंद करने के लिए आडंबर और प्रदर्शन की अहमियत समझता था।
Hitlor के प्रति भारी समर्थन दर्शाने और लोगों में परस्पर एकता का भाव पैदा करने के लिए नात्सियों ने बड़ी बड़ी रैलियाँ रैलियाँ और जनसभाएं आयोजित की। वो खूब बड़ी बड़ी रैलियाँ जो है आयोजित करते थे अपना शक्ति प्रदर्शन दिखाने के लिए कि हमारी जो सोच है वो इतने लोगों में फैल चुकी है और इतने लोग इस सोच को मानते हैं। वो क्या करते थे, लाल झंडे, नात्सी सैल्यूट और भाषणों के बाद खास अंदाज में बहुत ज़ोर ज़ोर से गड़गड़ाहट के साथ तालियां बजा देते, जिससे कि शक्ति का प्रदर्शन हो। नात्सियों ने अपने धुआंधार प्रचार के जरिए Hitlor को एक मसीहा टाइप बना दिया था कि एक मसीहा है, एक रक्षक, एक ऐसे व्यक्ति के रूप में पेश कर दिया था जिसने मानो जनता को तबाही से उबार दिया हो और पूरे समाज को अच्छा कर दिया हो। उसने अपनी छवि ना बहुत अच्छी बना ली थी, लेकिन सिर्फ कुछ ही लोगों के लिए, वो सब लोगों के लिए एक जैसा नहीं था। एक ऐसे समाज को यह छवि बेहद आकर्षक दिखाई देती थी जिसकी प्रतिष्ठा और गर्व का एहसास चकनाचूर हो चुका था और जो एक भीषण आर्थिक एवं राजनीतिक संकट से गुजर रहा था। क्योंकि उस टाइम, जिस टाइम Hitlor ने शासन किया था, उस टाइम जर्मनी की हालत काफ़ी ख़राब थी। नात्सी विचारधारा Hitlor के विश्व दृष्टिकोण का पर्यायवाची थी। इस विश्व दृष्टि दृष्टिकोण में सभी समाजों को बराबरी का हक नहीं था। वह नस्ली आधार पर या तो बेहतर थे या कमतर थे। इस नज़रिए में ब्लॉन्ड नीली आंखों वाले नॉर्डिक जर्मन आर्य सबसे ऊपरी और यहूदियों को सबसे निचले पायदान पर रखा जाता था। जैसे कि हमारे यहाँ पे भी कास्ट सिस्टम है ना, लेकिन ये जो कास्ट सिस्टम है ये किया था किसने, नात्सियों ने, मतलब Hitlor ने, Hitlor की विचारधारा ने। उनका मानना था कि जर्मनी के जो आर्य समाज के लोग हैं वो सबसे ज़्यादा बेहतर हैं और जो यहूदी हैं वो सबसे ज़्यादा बेकार हैं। ठीक है, यहूदियों को नस्ल विरोधी यानी कि आर्यों का कट्टर शत्रु माना जाता था, कट्टर दुश्मन। बाकी तमाम समाजों को उनके बाहरी रंग रूप के हिसाब से जर्मन आर्यों और यहूदियों के बीच रखा गया था कि कौन किस कैटेगरी में आएगा। Hitlor की नस्ली सोच चार्ल्स डार्विन और हर्बर्ट स्पेंसर जैसे विचारकों के सिद्धांतों पर आधारित थी, मतलब वो Hitlor के भी गुरु थे। उनका सिद्धांत ये था कि जो ज़्यादा योग्य होगा, जिसका खून सबसे अच्छा होगा, वही ज़िंदा बचेगा और बाकी किसी को ज़िंदा रहने का हक नहीं है। ये उनका विचार था। इस विचार का मतलब ये था कि जो प्रजातियां बदलती हुई वातावरणीय परिस्थितियों के अनुसार खुद को ढाल सकती हैं, वही पृथ्वी पर ज़िंदा रहती हैं। यहाँ हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि डार्विन ने जो ये सिद्धांत कहा था, ये जो सिद्धांत था वो पौधों के ऊपर कहा था, ना कि लोगों के ऊपर और नस्ल नस्लों के ऊपर कि लोगों में इस तरीके से भेदभाव किया जाना चाहिए। नात्सियों की दलील जो है वो बहुत ही ज़्यादा सरल थी। जो नस्ल सबसे ज़्यादा ताकतवर है बस वही ज़िंदा रहेगी और जो कमज़ोर नस्लें हैं उन वो ख़त्म हो जाएंगी और नहीं हुई ख़त्म तो उनको वो ख़त्म कर देंगे। आर्य नस्ल जो है वो सबसे ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ है, उसे अपनी शुद्धता बनाए रखनी चाहिए और ऐसा करने के लिए उनको दूसरे लोगों को ख़त्म करना पड़ेगा। ये नात्सियों की सोच थी। Hitlor ki vichardhara का दूसरा पहलू क्या था? वह मानता था कि अपने लोगों को बसाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इलाकों पर कब्जा करना ज़रूरी है। इससे मात्र देश का क्षेत्रफल तो बढ़ेगा ही और नए इलाकों में जाकर बसने वाले जो हैं वो वहीं का जन्म स्थान ले लेंगे तो अपने ही लोग जो हैं वो ज़्यादा फैल जाएंगे। Hitlor की नज़र में इस तरह जर्मन राष्ट्र के लिए संसाधन और और हर चीज़ बेहतरीन करने का बस यही तरीका था। जर्मनी साम्राज्य में मौजूद उन समाजों या नस्लों को ख़त्म करना शुरू कर दिया Hitlor ने, जिन्हें वह अवांछित मानते थे। अवांछित मतलब अछूते और बिल्कुल बेकार बिल्कुल बेकार कैटेगरी में मानते थे, उनको उन्होंने ख़त्म करना शुरू कर दिया। नात्सी जो हैं शुद्ध और स्वस्थ नार्डिक आर्यों का समाज बनाना चाहते थे। उनकी नज़र में केवल जो गोरा है और जिसका शुद्ध खून है, पता नहीं वो किसका तो शुद्ध खून मानते थे, बस वही जिएगा। और यहाँ तक कि जो लंगड़े लूले होते थे, जो अपंग होते थे, उनको भी वो लोग मार देते थे। केवल यहूदी ही ऐसे नहीं थे अवांछितों की श्रेणी में रखा गया था, इसमें और भी बहुत सारी नस्लें थी जो इसी नियत के लिए अभिशप्त थी। जर्मनी में रहने वाले जिप्सियों और अश्वेतों की पहले तो जर्मन नागरिकता छीन ली गई और बाद में उन्हें मार दिया गया। रूसी और पोलिश मूल के लोगों को भी मनुष्य से कमतर माना गया। जब जर्मनी ने पोलैंड और रूस के कुछ हिस्सों पर कब्जा कर लिया तो स्थानीय लोगों को भयानक परिस्थितियों में गुलामों की तरह काम पर झोंक दिया गया। उन्हें इंसानी बर्ताव के लायक भी नहीं माना जाता था। उनमें से बहुत सारे बेहिसाब काम के बोझ और भूख से ही मर गए। नात्सी जर्मनी में सबसे बुरा हाल जो है वो यहूदियों का ही हुआ था। यहूदियों को इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा तादाद में यहूदियों को मारा गया था। एक ही बार में हज़ारों लोगों को गैस चैम्बर में भर दिया जाता था और वहाँ जहरीली गैस छोड़ दी जाती थी और उनको वहाँ पे ख़त्म कर दिया जाता था। वैसे तो ईसाई धर्म के लोग जो हैं वो भी यहूदियों से नफ़रत करते थे, क्योंकि वो भी यही मानते हैं कि ईसा मसीह को यहूदियों ने ही मारा है। ईसाइयों की नज़र में यहूदी आदतन हत्यारे और सूदखोर थे, लेकिन उनके पास एक विकल्प था। वो ये कहते थे कि अगर आप ईसाई बन जाओगे, अपना धर्म परिवर्तन कर लोगे, तो वो उनको कुछ नहीं कहेंगे। लेकिन Hitlor की नज़र में तो सिर्फ इसका यहूदियों से निपटने का सिर्फ एक ही तरीका था और वो ये था कि इनको सीधा ख़त्म कर दिया जाए, मार दिया जाए।
नस्ल संहार के ज़रिए ईसाई बार बार उनका सफाया करते रहे थे वो भी, लेकिन अगर वो अपना धर्म छोड़ के धर्म परिवर्तन कर लेते थे, यहूदी धर्म छोड़ के ईसाई में धर्म में आ जाते थे, तो वो उनको कुछ नहीं कहते थे, वो उनको अपना लेते थे। लेकिन Hitlor ने तो धर्म परिवर्तन का भी रास्ता नहीं छोड़ा। और Hitlor की एक और विचारधारा थी, नात्सीवादी विचारधारा में ही है ये भी, कि उस टाइम औरतों का भी बड़ा बुरा हाल था। औरतों के साथ क्या होता था कि जो औरतें गोरे चिट्टे और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और स्वस्थ बच्चे पैदा करती थी, उनको हर चीज़ में छूट दी जाती थी, जैसे कि शॉपिंग में छूट दी जाती थी, उनको मेडल दिए जाते थे, इनाम दिया जाता था। लेकिन जो जिन औरतों के बच्चे अपंग हो जाते थे पैदा या अस्वस्थ होते थे, तो उन औरतों को दंडित किया जाता था, मारा जाता था, जेल में भेज दिया जाता था और उनके बच्चों को भी मार दिया जाता था और उनको हर जगह जो है बेइज्जत किया जाता था। तो ये भी उनकी एक विचारधारा थी नस्ल को लेकर। यहाँ पर इन पिक्स में आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे ये जो मालगाड़ी है, इनमें उन लोगों को भर के लाया जाता था, यहूदियों को और बाकी लोगों को जिनको नात्सीवादी मारना चाहते थे। यहाँ पे आगे आप पिक में देखिए, यहाँ पर देखिए, जो लोग वहाँ से निकल के भाग जाते थे उनके लिए यहाँ पे करंट के तार लगाए जाते थे, जिसमें अगर कोई भाग भी जाता था गलती से या जानबूझ के, तो वो करंट के तारों में करंट लग के मारा जाता था। तो यहाँ पर भी बड़ी परेशानी थी, मतलब भाग भी नहीं सकते थे। यहाँ पे देखिए ये टोपियों का और कपड़ों का ढेर है, क्योंकि मारने से पहले उनके टोपी, कपड़े और जूते उतरवा लिए जाते थे। ख़ासतौर पर टोपी और जूते उतरवा लिए जाते थे, क्योंकि टोपी और जूते जो है, टोपी तो हर जगह ही सम्मान का प्रतीक होती है, लेकिन दूसरे देशों में जूते और टोपी दोनों को ही सम्मान का प्रतीक माना जाता है। तो जूते और टोपी दोनों उतरवा लिए जाते थे, जिससे कि उनको बेइज्जत महसूस हो। तो आप देख सकते हैं कितनी सारी टोपियाँ हैं, मतलब कितने सारे लोगों को मारा गया होगा। और ये देखिए यहाँ से बड़ा ऐसा लग रहा है जैसे कॉलेज वगैरह या कोई स्कूल है, लेकिन इन घरों में जो है उनको रखा जाता था मारने के लिए, मारने से पहले रखा जाता था। और फिर ये सारे ये गैस चैम्बर ही हैं, इनके अंदर ही गैस चैम्बर वगैरह की सुविधाएं थी जहाँ पे उनको मारा जाता था। और आप यहाँ पे देख सकते हैं इस वाली पिक में यहाँ पे लिखा हुआ है, ये एक यातना गृह है कि कैमरा भी जो है मौत के मैदानों को खूबसूरत बना सकता है। मतलब यहाँ पे जो है सज़ा दी जाती थी, मारा जाता था, जान से ख़त्म किया जाता था, लेकिन कैमरे में ये जगह कितनी खूबसूरत दिख रही है। और इस साइड वाली पिक में आप देखिए, इसमें इतने सारे जूते पड़े हुए हैं, जिन लोगों को गैस चैम्बर में भर के मारा गया था उनके जूते यहाँ साइड में ये यहाँ पे निकाल दिए गए थे। <laughs> साइड में नहीं, मतलब ये जो साइड में पिक है, आप देख सकते हैं दूर तक आपको जूते ही जूते नज़र आएंगे। मतलब इतने सारे जूते हैं, कितने ज़्यादा लोग होंगे, लाखों की संख्या में लोग थे जिनको मारा गया था।
अगर आपको ये वीडियो समझ में आई है और अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इस टाइप के और भी टॉपिक्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर किसी टॉपिक के बारे में आप जानना चाहते हैं या किसी वर्ड का मीनिंग जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys.